Hello hello welcome to SV ACADEMY RAWLA. SV ACADEMY RAWLA की ऑनलाइन क्लासेज में आप सभी का स्वागत है। आज हम Class 7 English medium बसंत भाग टू, वसंत भाग टू में हम पंछी उन्मुक्त गगन के, हम पंछी उन्मुक्त गगन के कविता का अध्ययन करेंगे, जिसके लेखक या कवि शिव मंगल सिंह सुमन, शिव मंगल सिंह सुमन है। हम पंछी उन्मुक्त गगन के जो कवि हैं वो हैं शिव मंगल सिंह सुमन, शिव मंगल सिंह सुमन। तो चलो आइए शुरू करते हैं। हम पंछी उन्मुक्त गगन के, जैसे पंछी से यहाँ पे आश्रय है पक्षी। पक्षी, आप सभी ने पक्षियों को देखा होगा। सभी पक्षियों को आज़ादी प्रिय होती है, वो किसी भी प्रकार के बंधन में नहीं रहना चाहते, उन्हें अपनी आज़ादी बहुत प्रिय है। तो है हम पंछी उन्मुक्त गगन के, हम जो पक्षी हैं वो उन्मुक्त होता है खुला, खुले आकाश के हैं, मतलब किसी भी प्रकार के पक्षी बाधा नहीं चाहते, वो सिर्फ स्वतंत्र रहना चाहते हैं। तो इसी के माध्यम से कवि शिव मंगल सिंह सुमन ने, शिव मंगल सिंह सुमन ने पक्षियों के मनोभाव को, पक्षियों की जो मनोभावना है इस कविता में व्यक्त कर रहे हैं, व्यक्त कर रहे हैं। कहते हैं हम पंछी उन्मुक्त गगन के, हम पंछी उन्मुक्त गगन के पिंजर बद न गा पाएँगे, कनक तीलियों से टकरा कर पुलकित पंख टूट जाएँगे। पंछी होता है पक्षी, पंछी का अर्थ है पक्षी, उन्मुक्त गगन, उन्मुक्त मीन्स खुला, उन्मुक्त खुला, गगन आकाश, पिंजर बंद पिंजरे में बंद, न मीन्स नहीं, गा मीन्स गा पाएँगे, कनक तीलियाँ, कनक तीलियाँ होता है सोने की तीलियों से बना हुआ पिंजरा, यानी सोने से बना हुआ पिंजरा, सोने की तीलियों से बना हुआ पिंजरा। पुलकित, पुलकित यहाँ पे चंचल, उमंग से भरे हुए या रोमांचित पंख टूट जाएँगे। अब कवि पिंजरे में बंद पक्षी की मनोदशा के बारे में वर्णन कर रहा है कि हम पक्षी कहते हैं, पक्षी कहते हैं यानी पक्षी कहते हैं कि हम खुले आकाश में उड़ने वाले प्राणी हैं। हम खुले आकाश में उड़ने वाले हैं। पिंजर बंद न गाएँगे। यदि हम पिंजरे में बंद रहेंगे तो हम कोई भी गीत नहीं गा पाएँगे, कोई भी गीत नहीं गा पाएँगे। ठीक है। कनक तीलियों से टकराकर पुलकित पंख टूट जाएँगे। कि जो हम अगर पक्षी पिंजरे में रहेंगे तो जो सोने की तीलियों से बना हुआ पिंजरा है उससे टकरा टकरा कर जो हमारे रोमांचित है, यानी रोमांच से भरे हुए पंख हैं, वो टूट जाएँगे। बार बार हमारे सोने की तीलियों से पंख टकराए जाएँगे और पंख टूट जाएँगे तो हम उड़ नहीं पाएँगे, हम उड़ नहीं पाएँगे। हम बहता जल पीने वाले मर जाएँगे भूखे प्यासे, कहीं भली है कटुक निबोरी कनक कटोरी की मैदा से। यहाँ मैदा से आशय है अनाज। जैसे मैदा तो होता है जैसे गेहूँ, गेहूँ के बाद में पीसना, पीसा जाता है, बारीक बन जाता है। यहाँ पे आटा, आटा से है, लेकिन यहाँ पे मैदा से कवि का आशय अनाज से है। कनक कटोरी सोने की बनी हुई कटोरी में, कटुक में कड़वी, निबोरी में नीम का फल, यानी नीम, निबोरी नीम का फल, भूखे प्यासे यानी भूख से और प्यास से हम बहता जल पीने वाले हैं। यहाँ पे कवि ने यानी पक्षियों की कल्पित माध्यम से कह रहा है कि पक्षी कहते हैं कि हम बहता हुआ जल पीने वाले हैं, हमें जो साफ जल, नदियों में साफ जल बह रहा है वो पीने की आदत है। मर जाएँगे भूखे प्यासे। अगर हम पिंजरे में बंद रहेंगे, अगर हम सोने के पिंजरे में बंद रहेंगे या पिंजरे में बंद रहेंगे तो हम भूख और प्यास से मर जाएँगे, भूख और प्यास से मर जाएँगे। कहीं भली है कटुक निबोरी कनक कटोरी की मैदा से। यानी यहाँ पे पक्षी, पक्षियों को अपनी आज़ादी प्रिय है। वो कहते हैं कि सोने की पिंजरे में अगर हम सोने की कटोरी में ही अगर हमें खाने के लिए कुछ अनाज या खाद्य पदार्थ दिया जाए तो उससे अच्छा है कि हम स्वतंत्र रहकर वो कड़वी नीम के फल खा लें, वो बहुत ही अच्छे हैं। यानी कड़वे नीम के जो फल हैं वो हमारे लिए बहुत ही अच्छे हैं, क्योंकि हमें अपनी स्वतंत्रता प्रिय है। क्या स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले, बस सपनों में देख रहे हैं तरु की फुनगी पर के झूले। तरु होता है वृक्ष, तरु वृक्ष होता है और फुनगी होता है डाली का सबसे ऊंचला सिरा, यानी वृक्ष की सबसे ऊंचला सिरा होता है। जैसे पक्षी क्या आता है झूला झूलते हैं तो वृक्ष की जो ऊंची सबसे बड़ी ऊँची शाखा होती है, टहनी होती है, उस पर बैठते हैं, फिर हवा के झोंके से वो टहनी ऊपर नीचे होती रहती है, जिससे वो पक्षी को एहसास होता है कि वो झूला ले रहा है। बस सपनों में देख रहे हैं, अपने सपनों में ही देख रहे हैं। अपनी गति, गति में चाल, उड़ान में उड़ना, स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में, यानी सोने की जंजीर, अर्थात हमारे अगर गले में सोने की जंजीर पड़ी हुई है, अर्थात यहाँ पे वो सोने के पिंजरे में बंद है, यानी पक्षी कह रहा है कि यह सोने की, सोने रूपी जंजीर, अर्थात गुलामी रूपी जन, गुलामी रूपी के बंधन से हम अपनी चाल और उड़ना सब कुछ भूल चुके हैं, बस सपनों में देख रहे हैं, बस हम सपनों में ही, हम सपनों में ही, यानी वृक्ष की सबसे ऊँची डाली पर लेने के झूले हम सपनों में ही देख रहे हैं। अब ऐसे थे अरमान कि उड़ते नीले नभ की सीमा पाने को, नील, नीले नभ की सीमा पाने को, लाल किरण सी चोंच खोल चुगते तारक अनार के दाने, तारक अनार के दाने। तारक अनार के दाने होता है तारे रूपी अनार के दाने, तारे रूपी अनार के दाने। लाल किरण से लाल जैसी चोंच यहाँ पे, जैसे सूर्य की जो किरणें होती है लाल होती है, ठीक है। नीले यानी नीला आकाश, मतलब इस आकाश की सीमा, सीमा में इस होड़ा होड़ी नीले ऐसे थे। पक्षी कह रहे हैं कि, पक्षी कह रहे हैं कि वो उनकी इच्छा थी कि वो, उनकी इच्छा थी कि वो नीले आकाश की सीमा तक उड़ते चले जाएं, नीले आकाश की सीमा तक उड़ते चले जाएं और अपनी लाल किरणों जैसी चोंच से, अपनी लाल किरणों जैसी चोंच से अनार के दाने, अनार के दानों को चुने, अनार के दानों को चुगें। अर्थात जैसे ही मान लो जो तारे होते हैं, हमें तारे यहाँ से बिल्कुल छोटे-छोटे दिखाई देते हैं, उसी प्रकार पक्षी भी जब आकाश में उड़ रहे होते हैं तो उनको भी जो तारे हैं, तारे छोटे-छोटे दिखाई देते हैं, तो उनको लगता है कि वो जैसे चमकते हुए दिखाई देते हैं, तो उन्हें वो अनार के दाने के समान दिखाई देते हैं। तो पक्षी उन्हें चुग चुग लेने के लिए उन तक पहुँचने की, उन तक पहुँचने का प्रयास करते हैं। वो भी कहने का आधार, कहने का मतलब ये है कि पक्षी भी स्वतंत्र रहकर, यानी पक्षी भी खुले आकाश में रहकर अपनी इच्छाएं पूरी करना चाहते हैं। अब आगे है, होती सीमाहीन क्षितिज से, होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की होड़ा होड़ी, या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तंती सांसों की डोरी। सीमाहीन होता है जिसका कोई छोर न हो, यानी जिसका कोई सीमा न हो। क्षितिज, क्षितिज होता है दिशा का शोर, यानी जहाँ पर क्षितिज का मतलब है जहाँ धरती और आकाश मिलते हुए प्रतीत होते हैं। क्षितिज जहाँ धरती और आकाश मिलते हुए प्रतीत होते हैं। होड़ा होड़ी मतलब उड़कर पहुँचने की होड़, होड़ा होड़ी मतलब उड़कर पहुँचने की होड़। मिलन बन जाता है, मिल जाता है या पहुँच जाता है, मिल जाता है, मिलन मतलब मिल जाते हैं या पहुँच जाते हैं।
तंती, तंती सांसों की डोरी, तंती में थम जाती है, तंती का मतलब थम जाती है। सांसों को डोरी, सांसों का आना जाना, सांसों की डोरी यानी सांसों का आना जाना या तंती सांसों की डोरी। तो पक्षी कह रहे हैं कि वे अगर स्वतंत्र होते तो वे क्षितिज यानी धरती और आकाश जहाँ मिलते हुए प्रतीत हो रहे हैं वहाँ तक पहुँचने की होड़ लगाया करते थे, होड़ लगाया करते थे। या तो क्षितिज मिल, मिलन बन जाता, या तो हम धरती और आकाश जहाँ मिल रहे हैं उन तक पहुँच जाते, या फिर रास्ते में ही हमारी तंती सांसों की डोरी, या रास्ते में हमारी मृत्यु हो जाती है, या रास्ते में हमारी मृत्यु हो जाती है, अर्थात हम वहाँ बिल्कुल नहीं पहुँच पाते हैं, अर्थात उनकी रस बीच रास्ते में उनकी साँसें रुक जाती है। तो इसलिए हम पक्षी भी क्या है, इन पिंजरों में न रहकर हम स्वतंत्र रहना चाहते हैं। पक्षी यहाँ पे, कवि यहाँ पे पक्षियों की स्वतंत्रता के बारे में चर्चा कर रहा है। अब आगे लास्ट है, नीड़ न दो, नीड़ न दो चाहे टहनी का, आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। आकुल विघान, विघ्न में, आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। विघ्न होता है बाधा या रुकावट, विघ्न। <clears throat> आकुल बेचैन, आकुल होता है बेचैन, नीड़ होता है घोंसला, चाहे टहनी का, टहनी का मतलब पेड़ की जो टहनी होती है उसका भाई, ठीक है। आश्रय आसरा, छिन्न भिन्न नष्ट कर डालो। पंख दिए मतलब पंख, पक्षियों के जो पंख दिए हैं। पक्षी कहते हैं, यानी पक्षी कहते हैं कि भले ही उन्हें घोंसला न मिले, भले उन्हें घोंसला न मिले, न ही उन्हें टहनियों पर बैठने का स्थान भी, उन्हें टहनियों पर बैठने का स्थान भी नष्ट कर डालो, कर डालो, लेकिन अगर पंख दिए हैं, लेकिन हमें अगर पंख दिए हैं तो कोई भी उन्हें, कोई भी उन्हें, कोई भी उन्हें, कोई भी उन्हें आकुलतापूर्ण यानी बेचैनता से पूर्ण उड़ने में बाधा न डालो, उड़ने में बाधा न, न डालो। अर्थात कहने का आशय है, कवि के कहने का आशय है कि उन्हें पक्षियों को पिंजरे में बंद न करके, पक्षियों को पिंजरे में बंद न करके उनसे उड़ने की स्वतंत्रता न छीनी जाए। पक्षी हैं, हमेशा पक्षी हैं, वो खुले आकाश के उड़ने वाले पक्षी हैं, इसलिए पक्षियों को स्वतंत्र रहने दो, उन्हें बंधन न, उन्हें गुल, मतलब पिंजरे में बंद करने की कोशिश न करें। तो ये था बच्चों आज हम पंछी उन्मुक्त गगन की कविता लेसन का लेसन हमने पढ़ा। अब इसके जो प्रश्नोत्तर हैं, प्रश्नोत्तर है वो हम अगले वीडियो में, अगले वीडियो में हम प्रश्नोत्तर करने, करेंगे। प्रश्नोत्तर जैसे कविता से, फिर कविता से आगे इन प्रश्नों को हम नेक्स्ट जो वीडियो है उस वीडियो में मैं आपको प्रश्नोत्तर करवाऊंगा। आज के लिए इतना ही, और इस कविता को आपने बार बार पढ़ना है। कल मैं आपको अगले नेक्स्ट वीडियो में सबसे पहले इसके शब्दार्थ और फिर इसके प्रश्नोत्तर मैं आपको करवाऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।